प्रदेश भर में विश्व तंबाकु दिवस की पूर्व संध्या पर कारिक्रमों का आयोजन कर आमजन को नशे के दुश्प्रभावों से अवगत करवाया जा रहा है इसी कड़ी में राच्किय वरिष्ट माध्यमिक पारशाला संजौली में भी कारिक्रम का आयोजन किया गया इस मौके पर बच्चों को नशे के दुश्प्रभावों की विस्तृत जानकारी दी गई बुद्वार को राजधानी शिमला के संजौली स्थित राच के वरिष्ट माध्यमिक पारशाला में विश्व तंबाखु दिवस के पूर्व संध्या के मौके पर स्वास्थ एवं पडिवार कल्यान विभाग द्वारा कारिक्रम का आयोजन किया गया इस दोरान पारशाला में नशे के दुश प्रभावों से बच्चों को अवगत करवाया गया वहीं नशे के दुश प्रभावों पर भाषन एवं चित्रकला प्रतियोगिता का भी आयोजन किया गया सिरी चैनल से बात करते हुए जिलास्वास्थय अधिकारी नरेंदर भारद्वाज ने बताया कि आज की युवापिडी नशे की चपेट में आ रही है जिससे उनका भविश्य अंधकार की ओर है उन्होंने कहा कि युवाओं को नशे के दुश प्रभावों के बारे में जानकारी देने के उदेशे से प्रदेश भर में विश्वत अवाखु दिवस के पूर्वसंध्या के मौके पर कारेक्रम का आयोजन किया गया साथ ही उन्होंने कहा कि कारेक्रम का मुख्य उदेश युवाओं को नशे से दूर करना वो उनके भविश्य को सुनिश्यत करना है उसके बारे में इनको जागरुक रहाना है इसके बारे में हम बच्चों के लिए कुछ ऐसे प्रदोक्ताए विरखी है जैसे बासर प्रदोक्ता है फिर पेंटिंग और उसके दुरा जुदा विचीशाון के zwei परने अपने बिचार gelmiş यह आप प्लेट कर रहे हैं उसके बार हमे ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्ला